Hello friends, welcome to Info Trade ITI classes. इस साल जो वैकेंसी की भरमार है, जैसे कि मैंने आपको बताया था एनपीसीआईएल ले लो, यूपीआरएल ले लो, तो अभी एक नोटिफिकेशन जारी हुआ था GAIL की तरफ से, जो कि एक पीएसयू कंपनी है। तो आपको मैं बताना ये चाहता हूँ कि इसमें वैकेंसी बहुत बढ़िया आई है फिटर के लिए, इलेक्ट्रिकल के लिए या इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए। अभी जैसे एनपीसीआईएल में पता है आपको नरोरा में और रावतभाटा में आई है, वैसे ही आपको वैकेंसी इस साल देखने को मिलेंगी, चाहे यूपीआरएल की हो, चाहे आपकी एनसीएल की हो, चाहे एनएफसी की डिपार्टमेंट को। तो वैकेंसी आती हैं, चली भी जाती है, नोटिफिकेशन आते हैं, चले जाते हैं, बट आपकी तैयारी नहीं है, क्योंकि भाई हर एक एग्जाम में टाइम कम मिलता है। अभी मैंने एमपीटीओ का क्या कहते हैं नोटिफिकेशन बनाया, शॉर्ट नोटिस, कल से उसका क्या कहते हैं फॉर्म स्टार्ट है और तीस सितंबर उसकी लास्ट डेट है एग्जाम की। तो भाई इसमें भी बहुत कम टाइम मिलने वाला है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले जो फुल नोटिफिकेशन आया उसके बारे में चर्चा करेंगे। और हाँ, जो बच्चे सोच रहे हैं कि सर वैकेंसी आ रही है, हमें एक प्रॉपर तरीके से कंटेंट नहीं मिल पा रहा है, सिलेक्शन वाला कंटेंट नहीं मिल पा रहा है, सर हम कहाँ से तैयारी करें, बच्चे भटक गए हैं, तो भाई मैं उनको यही इसलिए कहना चाहता हूं कि एक जीरो टू हीरो बैच है, जो कि भाई सारी क्लासेस इसमें लेटेस्ट पैटर्न से आपको पढ़ाई गई हैं। यहाँ पे आपको कंप्लीट बेसिक टू एडवांस पहले बात थ्योरी कंप्लीट करोगे, साथ साथ फ्री लेक्चर पीडीएफ नौ दस हजार practice question chapter wise Nimmi practice question, वो कंटेंट जो कि आपको सिलेक्शन दिलाते हैं। जैसे आपने अभी सुना होगा एनपीसीएल में रैंक वन, बार्क में बहुत अच्छा रिजल्ट बच्चों का रहा। यहाँ पे साथ साथ आपको मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस की क्लासेस भी आपको मिलने वाली है मात्र ग्यारह सौ निन्यानवे रुपए में। ये बेसिक टू एडवांस कोर्स है, जाके कनेक्ट हो जाइए और अपने जितने भी आपके एग्जाम हैं, जितने भी आपके एग्जाम पे फोकस कर रहे हो, सभी एग्जाम के लिए एक ही मात्र बैच है जहां पे आप अपना मतलब कि सिलेक्शन को पक्का करोगे। ठीक है, चलते हैं नोटिफिकेशन पे। नोटिफिकेशन कहाँ से आया है? GAIL की तरफ से। मैं आपको डायरेक्ट साइट पे जाके नोटिफिकेशन मैंने डाउनलोड कर लिया है, तो यहाँ से मैं मार्कर ले लेता हूँ, जो भी इंपॉर्टेंट हाईलाइट पॉइंटेड्स हैं वो मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, चलो देखो, सबसे पहले मैं थोड़ा सा जूम कर देना चाहता हूँ GAIL, जो कि आपकी निकल रखी है वैकेंसी GAIL की तरफ से। चलिए, तो अगर मैं आपको आईटीआई वालों की जो वैकेंसी, क्योंकि पीएसयू कंपनी है आपको पता है, है ना। चलो तो मैं आपको सीधा ले चलता हूँ जो आईटीआई, क्योंकि डिप्लोमा भी है इसमें, बीटेक वाले बच्चे भी अप्लाई कर सकते हैं, डिप्लोमा वाले बच्चे भी अप्लाई कर सकते हैं और आईटीआई वाले बच्चे, मतलब कि डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस में वैकेंसी आई है अलग अलग मतलब क्वालिफिकेशन पे। ठीक है, अब यहाँ पे हम बात करेंगे सीधा आईटीआई वाले स्टूडेंट के लिए। तो मैं सीधा आईटीआई वाले स्टूडेंट के लिए ले जा रहा हूँ। यहाँ पे देखो, थोड़ा सा जूम आउट कर दूं, देखो इस पे फोकस करो। ऑपरेटर केमिकल ये पोस्ट है भैया, ये भी जो आपके टेन प्लस टू वाले बच्चे हैं ऑपरेटर वाले वो डाल सकते हैं। टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल वाली भर्ती आई है। अगर मैं देखूं ये थ्री और यहाँ पे अलग अलग कैटेगरी में है। टोटल अगर वैकेंसी बोलूं तो फोर्टी फोर है, चौवालीस वैकेंसी। ठीक है, टेक्नीशियन इंस्ट्रूमेंटेशन एस थ्री ग्रेड है आपका और इसमें पैंतालीस वैकेंसी है। और साथ ही साथ टेक्नीशियन मैकेनिकल, ये बच्चे फिटर वाले हैं, ठीक है। ये वाली जो वैकेंसी आ रही है फिटर वाले बच्चों की आ रही है, जो कि अलग अलग कैटेगरी में आपको यहाँ पे दिखाई गई है, ठीक है। अगर टोटल बात करूँ तो उनतालीस वैकेंसी है, बहुत ही पर्याप्त है, बहुत ही अच्छी रिक्वायरमेंट है। अभी ये नरोरा के देख लो, आपकी रावत भाटा के देख लो, तो वहाँ भी फिटर की वैकेंसी अच्छी निकल रखी है, तो यहाँ भी आप उनतालीस वैकेंसी पे फाइट कर रहे हो, ठीक है। अब आ जाओ आगे, आगे आ जाओ और देखते हैं यहाँ पे इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है। हाँ, यहाँ पे केमिकल टेक्नीशियन, हाँ ये देखो ध्यान से, यहाँ पे दे रखा है आपका कि टेक्नीशियन मैकेनिकल का कैसे होना है, cat one, cat one, cat two, cat three, ये आपका क्या रिजर्वेशन का एक फंडा है, ठीक है। इस पे मत आइए कि नॉर्मल आपको मैं जो है इंपॉर्टेंट हाईलाइट मैं उसको बताने वाला हूँ, ठीक है भाई। चलो <clears throat> सैलरी स्ट्रक्चर बहुत अच्छा होने वाला है भाई, सैलरी स्ट्रक्चर बहुत अच्छा होने वाला है। देखो मेन है कि क्वालिफिकेशन, सर क्वालिफिकेशन क्या है, technician assistant operator chemical main है sir, technician electrical, technician instrumentation. यहाँ पे देखो क्या लिखा है यहाँ क्वालिफिकेशन, टेक्नीशियन मैकेनिकल। देखो किन किन बच्चे वाले, पे स्केल आपका चौबीस से नब्बे हजार तक रहे, अपर एज आपका छब्बीस year and U R E W S post अगर हैं तो आपको एज में छूट मिल जाएगी। और यहाँ देखेंगे तो matriculation pass I T I tradesmanship national national apprenticeship certificate in the fitter trade, mechanic, diesel mechanic trade, machinist trade और टर्नर ट्रेड। समझ रहे हो यहाँ पे ये जो टेक्नीशियन मैकेनिकल की निकली है भर्ती, यहाँ पे किन किन ट्रेड को एलिजिबल है सबसे पहले आप ये देख लो, ठीक है। जो आपकी उनतालीस सीट आई है, उनतालीस सीट इस वाली पोस्ट के लिए, उसमें कौन कौन सी ट्रेड है, एक तो फिटर वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। दूसरे आपके जो डीजल मैकेनिक वाले हैं वो भी बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, साथ ही साथ मशीनिस्ट और टर्नर ट्रेड वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन में क्या मांग रखा है कि मिनिमम टू ईयर तो आपकी year post qualification in the line experience in mechanical trade. कहने का तात्पर्य है कि आपको दो साल का आईटीआई प्लस होना चाहिए और दो साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर आपने अप्रेंटिसशिप कर रखी है तो भाई आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस होना, क्योंकि आपको पता है कि अभी डीजीटी ने एक नोटिफिकेशन जारी हुआ था सभी डिपार्टमेंट में, वहां पे ये बोला गया था कि जिन बच्चों ने अप्रेंटिसशिप की गई उनको एज ए एक्सपीरियंस एक साल काउंट काउंट किया जाएगा। अगर एक साल अप्रेंटिसशिप का प्लस और एक साल और अगर आपके पास है तो आप इस फॉर्म को जरूर फिल कर देना कि भाई नंबर ऑफ कंपटीशन बहुत कम होने वाला है, कि बहुत बच्चों के पास एक्सपीरियंस नहीं होता, बहुत बच्चे क्या कहते हैं अप्रेंटिसशिप नहीं कर पाते, ठीक है भाई। चलो चलो ने आ जाइए यहाँ पे। हाँ, तो मैंने आपको बता दिया जो मेन हाईलाइटेड पॉइंट था, और आके आते हैं थोड़ा सा और मैं देखता हूँ, हाँ और क्या कुछ है यहाँ पे। Only for full regular course in will be consider, मतलब कि जो आपके रेगुलर बेस पे हैं वही आप कंसीडर, जो आपके लॉन्ग मतलब कि डिस्टेंस से करते हैं वो बच्चे अप्लाई। देखो यहाँ पे एज में छूट मिल रही है भाई, एस सी एस टी कैटेगरी से हैं तो आपको पाँच साल की मिलने वाली, ओबीसी से हैं तो आपको तीन साल, और, और भी जो आपके पीडब्ल्यू वाले हैं उनको भी आपको छूट देखने को मिल जाएगी, ठीक है। हाँ, बाकी यहाँ पे देखो एस थ्री जो कि ग्रेड है आपकी ऑफिटर वालों के लिए, जो कि आपका पेस के लिए होने वाला है, और इतना आपको जाने वाला है बेसिक पे, ठीक है। और इसमें आचार्य उचार्य सब कुछ आपको इंक्लूडेड मिल जाता है, अलाउंस अलाउंस बहुत सारे लग जाते हैं, तो अच्छी खासी सैलरी आपको मिल जाती है। कैसे अप्लाई करना है और कब से फॉर्म स्टार्ट हो रहा है भाई, देखो फॉर्म अप्लाई हो रहा है आठ आठ दो हज़ार चौबीस यानी आज से होने वाला है, और सत्रह नौ दो हज़ार चौबीस को चलने वाला है, मतलब कि आपका सितंबर में खत्म हो जाएगा, ठीक है। लास्ट डेट का वेट ना मत करिए, इसको फॉर्म को फिल कर देना जरूर, ठीक है। नॉर्मल डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको मांगेगा, नोटिफिकेशन लंबा है तो मैं आपको जो मेन हाईलाइटेड पॉइंट है मैं उस पर फोकस कर रहा हूँ, ठीक है। चलो भाई देखते हैं सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। अगर सिलेक्शन प्रोसेस दे रखा होगा तो सिलेक्शन प्रोसेस एक बार भी देख लेते हैं, ठीक है। देखो सिलेक्शन प्रोसेस की बात करूं तो यहाँ पे अगर मैं जूम कर दूं तो ध्यान से देखो यहाँ पे क्या लिखा है, टेक्नीशियन मैकेनिकल के लिए एस थ्री आपका जो है ग्रेड है, रिटन टेस्ट होने वाला है, ट्रेड टेस्ट होने वाला है आपका भाई। रिटन टेस्ट और ट्रेड टेस्ट आपका, जिसे ट्रेड टेस्ट बोले तो स्किल टेस्ट ना, तो रिटन टेस्ट में दिक्कत लेनी है क्योंकि आपको जीरो टू हीरो बैच में सब कुछ आपको बताया गया है जो कि इसमें आपको पूछा जाता है, ठीक है। वो टारगेटेड बैच है, अगर आप सच में लग के मेहनत कर लोगे ना तो इस वैकेंसी को अपने हाथ से जाने मत देना, ठीक है भाई। चलो आगे जाइए आगे। हाँ, इसमें आपके क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे भाई, हंड्रेड क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे और इसमें negative marking one mark will be shall be no negative marking और रॉन्ग आंसर। देखो no negative marking, negative marking भी नहीं है भाई, ये भी चीज नोट कर लो, ये भी एक एक पॉइंट है भाई। हाँ, ड्यूरेशन द रिटन टेस्ट नब्बे मिनट का दिया जाएगा, बाकी क्वालिफिकेशन है। हाँ, अब आपके माइंड में आ रहा होगा सर इसका क्या कहते हैं कितना कितना क्या पूछा जाएगा, तो कुछ ऐसे डिपार्टमेंट्स होते हैं जो कि लास्ट टाइम जब एग्जाम होता है तभी वो मेंशन करते हैं, मगर आप प्रीवियस ईयर देखोगे तो भैया सत्तर तीस का पच्चीस और पचहत्तर और पच्चीस का रेशियो चलता है, ठीक है। तो इतनी ही मान लेना, मगर बाकी तो इसका अभी डिटेल में ये नहीं लिखा कि कहाँ पे हो, कहाँ पे होगा। बाकी सेंट, टेस्ट सेंटर देख लीजिए कहाँ पे कहाँ कहाँ पे एग्जाम होगा। एक तो दिल्ली, लखनऊ, अहमदाबाद, भोपाल, ये जगह पे आपका सेंटर होने वाला है, ठीक है। अगर आप जो पास में है तो भाई आप पास में चुन लेना, और एग्जाम अगर आप एलिजिबल हैं तो भाई दे के आ जाना, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट हाईलाइट पॉइंट था, बाकी तो और ऐसा कुछ नहीं है। इंपॉर्टेंट डेट मैंने आपको बता दी, लास्ट डेट भी बता दी है कब कहाँ पे है, क्लियर। तो समझ में ही बात। तो नोटिफिकेशन था, मैंने कहा बच्चों को बता दें वैकेंसी बहुत अच्छी है भाई, तो मेहनत कर लोगे तो भाई इस वैकेंसी को जाने मत देना, क्योंकि बहुत बच्चे के पास एक्सपीरियंस नहीं रहता। कुछ बच्चे अप्रेंटिसशिप कर लेते हैं, मगर एक साल का एक्सपीरियंस फिर अटक जाएगा, क्योंकि टोटल आपका दो साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे मांग रखा है, ठीक है। आ, तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।